तो मैं सोचता हूँ क्यों ना यहाँ छलांग लगाई जाए, क्योंकि मुझे बेरा उससे फुटी स्टेप आ रहे थे। तो करना क्या था यार, बंदर वाली हरकत करते हुए मैं ऊट पटांग जगह पे चढ़ जाता हूँ। तो भाई लोग कैसे हो? तो यार welcome the back back the welcome और स्वागत है आपका एक बिरान न्यू गलत सीन से भरे पड़े PUBG the mobile game play video में। और यार इस मैच में मैं ऐसी ऐसी जगह पे चढ़ के बंदे पे लूंगा कि क्या ही बताएं, डेढ़ आईक्यू गेम प्ले। खैर फिलहाल यहाँ जोड़ नहीं मिलिट्री एरिया है और एक बर्ड भी दिख गया है। अब गेम की शुरुआत में अगर आप बंदों को देखने की जगह बॉट पे लो ना यार, इसका एक ही मतलब है, जहां पे आप उतर रखे हो वहां बहुत ही कम बंदे आ रखे हैं, गिने चुने चार बंदे आ रखे होते हैं यहाँ पे। तो मैं क्या करता हूँ, चलते चलते जो भी लूट मिलती है उठाता हूँ और इन लोगों की तरफ भगता हूँ। अब मैं एक आध बॉट पेलता हूँ और ये लोग भी बॉट पेलते हैं। और यार इनके कपड़े देखना, एक से एक बढ़कर एक महंगे कपड़े पहन के आ रखे हैं।
फैक्ट्री में आ गया राइट आ गया लास्ट।
और क्योंकि अब इस टीम के तीन बंदे नॉक पड़े हैं तो यार ये आखिरी बंदा भागा दौड़ी जरूर करेगा। और अभी मैंने ध्यान से देखा तो यार PUBG में बैक के नाम पे एक हाथी आ चुका है, बहुत ही बढ़िया। और इस वाले बंदे के कपड़े देख रहे हो, मतलब मुंह पे तो भाई पूछो मत, फूल पत्ते पौधे न जाने क्या क्या उगा रखा है, लेकिन ये चारों के चारों की पेटी बन जाती है और इन पे भी कुछ खास लूट नहीं पड़ी होती। खैर यार हम पे भी खास नहीं होती, मतलब लेवल एक का हेलमेट लेके आगे बढ़ा था मैं। लेकिन उससे पहले बात कर लेते हैं you dictionary app की, जिसकी मदद से अगर आपकी अंग्रेजी सस्ती है तो आप उसे महंगी बना सकते हैं। और इसकी सबसे बढ़िया बात है मैजिक ट्रांसलेट, जिसकी मदद से आप कोई भी भाषा को किसी भी भाषा में बदल सकते हैं। जैसे कि आपका दोस्त कुछ ज़्यादा ही चौड़ में आके अंग्रेजी में मैसेज कर रहा है तो आप मैजिक ट्रांसलेट की मदद से उसे हिंदी या फिर कोई भी लैंग्वेज में ट्रांसलेट कर सकते हैं। और आप भी चौड़ चौड़ में उसे अगर अंग्रेजी में मैसेज करते हो लेकिन आपको डर लग रहा होता है कि यार कहीं आपका ग्रामर खराब ना हो, नहीं तो बेइज्जती हो जाएगी, तो आप अपने मैसेज का ग्रामर भी चेक कर सकते हो ग्रामर फीचर की मदद से, और जो भी गलतियां होंगी ये सब कुछ सही कर देगा। तो यार इस खतरनाक ऐप को ट्राई करना मत भूलना, इस ऐप की लिंक डिस्क्रिप्शन में होगी, बिल्कुल टॉप में। जाओ यार अपनी अंग्रेजी भी महंगी बनाओ।
खैर इसी के साथ मिलिट्री एरिया बिल्कुल खाली हो जाता है। यही होता है यार, देखो सीजन का शुरुआत बहुत दुखद होता है, कभी तो इसमें बंदे मिलते नहीं, और अगर मिल गए तो यार ऐसी जगहों पे मिलते हैं कि क्या ही बताऊं। फिर बॉट का तो पूछो मत भाई, शुरुआत में बॉट ही बॉट, हर जगह बॉट, क्या ही किया जा सकता है। खैर यहाँ से मैं गाड़ी उठाता हूँ और सीधा मिल्टा पावर आता हूँ। देख रहे हो मतलब मिलिट्री एरिया उतरा था और कहाँ आना पड़ रहा है। यही है भाई, हर किसी को रैंक पुशिंग दबा के करनी है। तो यहाँ पे मैं पहुंच चुका हूँ और बंदों के फुट स्टेप दबा के आ रहे हैं। आगे कैसे नहीं यार, दो तीन फ्लेयर चला रखी होती है।
नहीं
और यहाँ पे मैं सोच रहा था यार बंदे छत पे चढ़े बैठे होंगे, बाद में पता चलता है वो छत की नहीं जमीन की आवाज थी। खैर अब मैं ऊपर आ ही जाता हूँ और वो नीचे से बंदा गायब हो जाता है। तो मैं सोचता हूँ क्यों ना यहाँ छलांग लगाई जाए, क्योंकि मुझे बेरा उससे फुट स्टेप आ रहे थे। तो करना क्या था यार, बंदर वाली हरकत करते हुए मैं ऊट पटांग जगह पे चढ़ जाता हूँ।
लड़ाई होगी
और जिस हिसाब से ये गोलीबारी चली है ना यहाँ पे, मैं समझ जाता हूँ दो स्क्वाड के बंदे पक्का पक्का बैठे पड़े हैं। तो देखो एक की तो मैं किल चोरी कर चुका हूँ, एक को नॉक भी कर दिया, बस अब घुस के पेलने की कोशिश है। और देखो यार यहाँ पे मेरा मजाक भी दबा के उड़ाया जाने वाला है। एक नेट लेता हूँ मैं और दे पटक के फेंकता हूँ। और हाँ आप सही समझ रहे हो, मजाक मेरे नेट का ही उड़ाया जाएगा।
ओ नेट ओ भाई दो नेट से पड़ गए। सैड ब्रो एक लेफ़्ट में भी है पेड़ के पास। एक यहाँ पर है। एक और। बहुत ही बंदा है।
और यहाँ पे अगर आपको लग रहा है ना कि ये मजाक था, तो आगे देखना, आगे चार गुना ज्यादा मजाक उड़ाया जाएगा। और यहाँ एक बॉट मेरे ख्याल से एम सोलह पटका रहा है। खैर उस बॉट की तो पेटी बना दी, और ये जो चार बंदे मैंने अभी पहले, मेरे ख्याल से ये दूसरी स्क्वाड वाले थे। अब जो बंदे यहाँ पहले से बैठे पड़े थे उनका एक आखिरी टीममेट यहीं पे बचा पड़ा है। और यार पिछली बार भले ही मुझे गलत सुनाई दिया हो फुट स्टेप, लेकिन इस बार सौ प्रतिशत गारंटीड ऊपर ही बैठा पड़ा है बंदा। अब देखो या तो ये कूद के मेरी वाली हरकतें कर सकता है, या तो ये हमें रस कर सकता है आगे आके। खैर इस पे भी मैं नेट ही फेंकता हूँ, क्या पता दोबारा किस्मत चमक जाए।
अब इधर पे मेरा नेट फटता है, नेट के साथ साथ हमारे इस भाई की भी फटती है, तो भाई भगते हुए आगे आते हैं। और यार भगते हुए आगे आए तो मैं यहाँ पे एक ही हमले के खड़ा मिलता हूँ, सीधा पेटी बना दी। और यार अगर उस ऊंची जगह पे मैं नहीं चढ़ता ना, मेरे ख्याल से यहाँ पे कुछ और ही सीन होते, क्या पता मेरी पेटी बनी होती, क्योंकि मैं फिर नीचे से अटैक करता और अटैक उटैक में यार मेरी पेटी पुटी बन जाती। खैर अब जैसा कि मैंने बोला था यार, बेइज्जती तो होके ही रहेगी। तो देखो यार किस हिसाब से बेइज्जती की जाती है तुम्हारे भाई की।
मिरेकल मिरेकल हो गया भाई। मिरेकल मिरेकल
अब मेरा टीममेट कुछ अंग्रेजी में बकवास कर रहा होता है। जब मैं गेम खेला था यार, मैं बोलता हूँ सही है भाई, नेट भी फटा है, बंदे भी पहले हैं, तारीफ ही हो रही होगी, तो मैं भी धन्यवाद वगैरह बोलता हूँ। लेकिन उसके बाद भैया जैसे तैसे करके मैं स्पेलिंग पेलता हूँ गूगल पे, और यार जो देखने को मिला ना, दिल दुख गया वो देख के। चमत्कार बता रहे हैं भाई, मतलब ऐसा नहीं है कि यार नेट हो गया और ठीक है कि भाई बढ़िया हो गए होंगे नेट, नहीं भाई मेरे नेट फट गए तो चमत्कार है, इनके नेट फटे तो भैया ये पीरो प्लेयर हैं यहाँ के। खैर अब बेइज्जती तो हो ही चुकी है और धन्यवाद भी बोल दिया मैंने, तो अब क्या ही किया जा सकता है। फिलहाल अब ब्रिज कैंपिंग चल रही है मेरी यहाँ पे।
एक और गाड़ी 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 गाड़ी।
अब पहले मेरा यहाँ पे टूट चुका था दिल की यार, एक ही बंदा आया, फिर एक और गाड़ी आ जाती है पीछे से। और मैं सही बता रहा हूँ यार, अगर आप ब्रिज कैंप डाल के बैठे हो, इंतजार कर रहे हो वहां पे, और उसके बाद सिर्फ एक बंदा मिले ना भाई, बहुत बहुत दुख होता है। क्योंकि यार देखो ब्रिज कैंप करके यार चार बंदों को पेलने का जो मजा है ना वो अलग लेवल पे है। खैर दो तीन बंदे और आ चुके हैं यहाँ पे। अब देखो मेरे को बाकी बंदों का तो कद्दू भी नहीं पता, लेकिन ये जो बॉट लोग हैं ना, ये लोग रैंक पुश करके ही मानेंगे। यार यहाँ पे मैं जिंदा हूँ, रो रहा हूँ कि यार चौदह ही बंदे बाकी हैं, ऊपर से पता चलता है कि भाई उनमें से दो बॉट पड़े हैं। यही होता है यार सीजन का शुरुआत, भाई बहुत दुख होता है। गेम प्ले बनाने में यार फटके हाथ में आ जाती है, ना ही बंदे मिलते हैं, हर कोई सेफ खेलता है और कैंपिंग तो पूछो मत। खैर अभी ये जो गिने चुने बंदे आगे मिले हैं यार, इनको पहले बगैर कहीं जाने नहीं वाले, इन्हें भी छोड़ दिया तो यार पेलूंगा किसको जिंदगी में, इसलिए यहीं पे रुका बैठा हूं।
और ख़ास बात यह है कि यार इन बंदों पे फ्लेयर की महंगी गनें पड़ी हैं और मेरे ख्याल से मैं ओम का फटका भी सुन चुका हूं, तो यार लूटे बगैर कैसे जा सकते हैं। भले ही जून से ठिलेंगे लेकिन पेलेंगे जरूर।
ये लो।
अब हमारे भाई नॉक होते हैं और यार मेरे को खुशी होती है दिल से। मैं ये सोचता हूँ ठीक है यार रिवाइव तो मैं दे दूंगा, लेकिन आखिरकार जाके ये लोग आगे तो बढ़ेंगे वहां से। लेकिन जो मैंने सोचा था ना कि ये लोग अंधा रस करेंगे, वो बिल्कुल भी नहीं करते। थोड़ी देर बात करते हैं।
आ रहा है।
अब मैं समझ पा रहा हूं, समझ पा रहा हूं कि भैया पे ड्रॉप की गनें पड़ी हैं, एयूजी और एडब्ल्यूएम जैसी गनें। लेकिन देखो यार गुरुजा गुरुजा होती है, तो भाई पूरे जोश में आके ओपन से रस करते हैं और मैं एम फोर और गुरुजा मिला के दोनों की पेटी बना देता हूं। अब देखो जोन डैमेज दे चाहे पेटी बना दे, मैं वहां से उठा के जरूर निकलता हूं अपनी एडब्ल्यूएम को। खैर उसके बाद यहां से हम जा ही रहे होते बंदों की तलाश में, क्योंकि इतने किल से कद्दू कुछ नहीं होने वाला, कम से कम बीस किल तो करूं। और जाते जाते हमारे भाई को एक बंदा सांप बनते हुए दिखता है, तो मैं रोकता हूं यही गाड़ी। और ऐसे किया जाता है रैंक को असल में पुश। देखो गाड़ी आई कहीं पे भी धड़ पर लेट जाओ, उन्होंने तुम्हें देखा हो चाहे ना हो, बस लेट जाओ, सांप बन जाओ। उसके बाद जैसी गाड़ी थोड़ा आगे जाए उठो और भगना चालू कर दो। बस वही है यार, किस्मत का खेल है। अगर गाड़ी वाले बंदों ने देख लिया ना तो ओपन में पेटी बनना सौ प्रतिशत हो जाता है, खासकर जब मेरे जैसे ढीठ बंदे हों।
दो गाड़ियां हैं, क्या सीन कर रहे हैं शेल्टर पे?
अब यहां से नीचे से गाड़ी दो दो जारी होती है। अब या तो ये टूर्नामेंट की तरह तीन चार गाड़ी लेके खेलने वाले हैं, या तो ये अलग अलग टीम के बंदे हैं। और एक ने तो यार ये शेल्टर के गड्ढे में पेली दिए गाड़ी, तो वो लोग वहां से बिल्कुल नहीं निकलने वाले। तो उतने में मैं दूसरी गाड़ी वाले बंदों का पीछा करने चलता हूं और देख रहा हूं तो क्या पता ये भी दिख जाए तो इन्हें ही पकड़ लेंगे। लेकिन गाड़ी तो मेरे को नहीं दिखती, लेकिन बंदे लेटे पड़े जरूर दिख जाते हैं। देख रहे हो भाई, रैंक पुश दबा के चल रही है सबकी। और यार अगर यहां पे हम रुके रहे तो पीछे से पड़ेगी, इसलिए गाड़ी लेके आगे बढ़ते हैं।
और यहाँ पे पता है मैं एक गलती क्या कर बैठता हूँ। देखो जो पीछे से बंदा डीपी पेल रहा था पत्थर के पीछे से, मुझे लगता है यार हेडशॉट पड़ गया, वो दोनों के दोनों ठिल गए। लेकिन सीन क्या होता है, जिसे मैंने पहले नॉक किया था बस वही ठिलता है। और यहाँ पे दो बंदे जिंदा है, लेकिन मेरे को तो यही लग रहा है कि बस एक ही बंदा है और इसे पकड़ के पेलूंगा। और ये लोग पकड़ने वाले हमको अब बहुत ही जल्द। और यार तैयार हो जाओ क्योंकि बहुत ही जल्द बहुत ही ज्यादा गलत सीन होने वाले हैं, पूरा दबा के होगा सीन।
ओ भाई।
अब देखो ये बंदे जोन के बाहर बैठे पड़े हैं। मेरा टीममेट एक बार को बोलता भी है कि भाई जोन चल लेते हैं, लेकिन मैं हूं हद से ज्यादा ढीठ। मैं बोलता हूं या तो इनको पेल के जाएंगे या तो ठिल के जाएंगे सीधा लॉबी। लेकिन यार जोन इन्हें बगैर पहले बिल्कुल नहीं जाने वाले, और इसी ढीठता की वजह से गलत सीन होने वाले है यार। बंदे का तो पता नहीं, लेकिन जोन एक तरह से पेल ही देता है हमको। देखो यार दबा के होंगे गलत सीन। अब हमारे वो भाई एम फोर से जो जहर स्प्रे देते हैं यार, फटके चार हो जाती है मेरी। मैं तो बच जाता हूं स्प्रे से, लेकिन फिर जोन भाई आते हैं और दे डंडा पड़ता है सीधा मैं नॉक। अब देखो वो बंदे को हमारे भाई ने नॉक कर दिया और दूसरा बंदा न जाने कहां जा चुका है उनका। अब बस हमें जोन के अंदर जाना है और यहीं पे गलत सीन हो बैठते हैं।
पेट्रोल नहीं है इसमें। मैं पेट्रोल भर रहा हूँ चला। मैं गया। नहीं होगा नहीं होगा।
जोन के बाहर है, हील के नाम पे कद्दू कुछ नहीं कर रखा है, जोन में भी जाना है। उसके ऊपर से तांबे पे सुहागा करने के लिए भाई पेट्रोल खत्म हो जाता है। अब देखो यहाँ पे डेट तक किसकी थी, मेरी। जोन के बाहर लड़ रहा हूं भाई, पता है जोन आने वाला है फिर भी लड़ रहा हूं। उसके बाद नोक भी हो गया, लेकिन देखो पेटी किसकी बनी, हमारे भाई की। और यार देखो मेरे को ना इतना दुख भी नहीं हुआ क्योंकि वो जो बेइज्जती की गई थी ना, वो मिराकल भाई चमत्कार बता के बदला हो गया मेरा पूरा।
अब ऐसे यहाँ पहले से गाड़ी की फटी पड़ी है, धुआं आ गया, बस आग निकलना बाकी है। लेकिन उसके ऊपर से एक बंदा या तो सांप बनाए या तो कहीं पीक पाक कर रहा है और गाड़ी की ऐसी तैसी और कर देता है। अब देखो यहाँ पे अगर मैं ज्यादा देर रुका ना तो यार वैसे भी पेटी बन जाएगी, तो मैं बोलता हूँ जो होगा देखा जाएगा, गाड़ी लेके आगे चल देता हूँ।
भाई तुम गाड़ी लेके
और गाड़ी अब मैं आगे बढ़ा पाऊंगा ये यार भूल जाना चाहिए मेरे को, जो भी करना है सीन पैदल ही करने होंगे। और उसके ऊपर से ये बंदा न जाने कहाँ बैठा पड़ा है, देखने की पूरी कोशिश करता हूँ भाई दिख के नहीं देते भाई, सिर्फ तब मुंडी निकालते हैं जब मैं गाड़ी में बैठता हूँ। खैर फिलहाल के लिए मैं ठीक ठाक जगह पे हूँ और यार ए डब्ल्यू एम पड़ी है तो मैं घर पे रस रूस कर सकता हूँ। भाई की निडरता देख रहे हो, छत पे बिल्कुल ओपन में खड़े होके भाई पीक करके खड़े हैं और उसके ऊपर से उस बंदे को देख रहे हैं जो मेरी पेटी बनाने को था। खैर जो भी हो, अब नॉक कराए तो यार रस तो करना ही पड़ेगा, भले ही भक्के करना पड़े। और देखो PUBG एक ऐसा गेम है जहां पे आप कहीं पे भी सेफ नहीं हो, कहीं पे भी किसी कोने में छुप जाओ, कहीं पे चले जाओ, आप सेफ बिल्कुल नहीं हो। सीन क्या होता है, वो रिवाइव देने बिल्कुल अंदर जाता है और जहां पे उसका बंदा नॉक पड़ा होता है वहीं पे भाई दबा देते हैं। लेकिन मैं क्या करता हूं, ऊपर से आता हूं और खिड़की से साफ दिख रहा होता है। अब उस बंदे की भी क्या गलती यार, उसने बोला घर पे बैठे हैं, घर के बीच पे बैठे हैं, कौन पेल के चल देगा, और मैं पेल के चल देता हूं। खैर अब उस बंदे को देख रहा हूं जो पहाड़ से न जाने कौन सी बंदूक पटका रहा था, भाई गाड़ी लेके आते हैं।
लो।
और इसे कहते हैं गोली कोई चलाए और पेटी कोई बनाए। यहाँ पे मैं अंधा गोली चला रहा हूं, बंदे को परेशान करके रख दिया। वो मेरे से कवर लेने के लिए पत्थर पे रुकता है और उसे कोई और पेल देता है। और यहाँ पे अगर मेरी स्नाइपिंग थोड़ी सी भी थोड़ी सी भी ढंग की होती ना यार, गेम खत्म हो जाता, चिकन चुकन रखा आता, मजा टैप आ जाता और आखिरी में हेडशॉट भी दिया होता मैंने। लेकिन सस्ती स्नाइपिंग के चलते यार बंदा ठिला नहीं और अब उसको पता चल चुका है मेरे पे ए डब्ल्यू एम पड़ी है, तो भाई ज्यादा देर तक भी करेंगे नहीं। और उसके ऊपर से लगभग हमेशा की तरह जोन भैया हमें फिर से धोखा दे जाते हैं। सही है यार, मतलब पंगे दबा के चल रहे हैं और उसके ऊपर से मेरे पे गाड़ी भी नहीं होती, तो मैं जोन के बाहर गाड़ी लेने आता हूँ और गाड़ी देख रहे हो दो टायर फटे पड़े हैं बिल्कुल। और इस गाड़ी को जोन पहुंचाते पहुंचाते कहीं मैं लोबी ना पहुंच जाऊं।
देख के करने पड़ेंगे सीन। और एक और बार, एक और बार मैं अपनी सस्ती स्नाइपिंग की वजह से यार परेशानी में फंस चुका हूं, ओपन में भगना पड़ रहा है। और इस बार तो जिंदगी में यार बॉडी शॉट तक नहीं लगता। देखो शर्म मुझे दबा के आनी चाहिए, लेकिन हम हैं कतई ढीठ इंसान, तो शर्म के नाम पे मेरे को कद्दू कुछ नहीं आता। मैं भगते भगते यहाँ पत्थर पे पहुंच जाता हूँ। अब वो बंदा भी पत्थर पे है, मैं भी पत्थर पे हूँ, तो अब दोनों क्या करेंगे? नेट पे नेट बर्बाद। और जिस हिसाब से यार मेरे नेट जा रहे हैं ना, मेरे को बिल्कुल भी नहीं लगता कि चमत्कार के नाम पे मैं कुछ उखाड़ने वाला हूं यहाँ पे। तो हाँ, इधर उधर हिलते रहना पड़ेगा मुझे, क्योंकि यार मेरा नेट ना फटे उसका मेरे पे जरूर फट सकता है। आखिरकार आखिरकार जाके पांच छह शॉट मिस करने के बाद एक गोली लगी जाती है सर पे। यार अगर ये भी मिस कर देता ना तो पक्का पक्का मेरी पेटी बनती। और देखो वो बंदा प्री फायर दबा के देता है, जो कि काफी बढ़िया बात है। लेकिन देखो भले ही ए डब्ल्यू एम एक सस्ते स्नाइपर पे पड़ी हो, A W M A W M होती है, एक गोली में काम खत्म और इसी के साथ चिकन चुकन हो जाता है। बड़ी मुश्किल से हुआ यार, मेरे को कहीं से भी नहीं लग रहा था वहां जोन के बाहर से हम बच के आ पाएंगे। हम तो क्या, मैं ही बचा सिर्फ। खैर आज के वीडियो में इतना ही भाई लोग यार, बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। जाते जाते मेरे ये वो जो चमत्कारी नेट थे, जैसा कि हमारे भाई बेइज्जती करके बोल ही रहे थे यार, उसके लिए लाइक लूट ठोकना मत भूलना। और अगर आप यहाँ पे नए हो तो यार करो Subscribe, और भी ऐसे ही गलत सीन वाले गेम प्ले और सस्ती कमेंट्री के लिए। और यार जाते जाते यू डिक्शनरी चेकआउट करना मत भूलना, उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में होगी, बिल्कुल टॉप में है। तो कल मिलते हैं यार, बाय बाय।